प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती के शरीर में कई सारे बदलाव आते हैं। पेट का आकार बढ़ने लगता है और फिर ऐसे में गर्भवती को सोने में दिक्कत होती है। किस पोजीशन में सोना चाहिए इसके बारे में हर गर्भवती को पता होना जरूरी है। कैसे सोना चाहिए, कौन सी पोजीशन में सोना चाहिए, क्या आप पेट के बल सो सकती है तथा दाईं ओर सोना चाहिए या नहीं, इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार में आपका स्वागत करती हूँ। चलिए पहले जानते हैं प्रेगनेंसी के दौरान कैसे सोना चाहिए। जनरली प्रेगनेंसी में एक तरफ करवट लेकर सोना चाहिए। उसमें भी यदि आप बाईं ओर से सोती है तो शिशु को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन और सभी पोषक तत्व अच्छे से मिलते हैं। इतना ही नहीं, बाईं ओर सोने से ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है। लेकिन क्या आप जानती हैं कि गर्भवती को दाईं ओर सोना चाहिए या नहीं? चलिए समझते हैं। जैसे हमने अभी जाना बाईं करवट पर सोने के बहुत सारे फायदे हैं, वैसे ही दाईं ओर सोने पर भी आपको वही फायदे मिलते हैं। इसलिए आपको एज पॉसिबल बाईं करवट पर ज़्यादा से ज़्यादा सोना है और फिर दाईं करवट पर आप सो सकती है। इसके अलावा आप पहली तिमाही में पीठ के बल भी सो सकती है जो सुरक्षित है, बट तब आपको पीठ दर्द, पाचन संबंधी समस्या तथा पाइल्स की तकलीफ हो सकती है। दूसरी और तीसरी तिमाही में पेट का आकार बढ़ने के कारण पीठ के बल सोने पर आपको दिक्कत होगी और ऐसे में पीठ के बल सोना शिशु के लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। इसीलिए दूसरी और तीसरी तिमाही में पीठ के बल नहीं सोना है और पेट के बल सोना अत्यंत नामुमकिन होता है, इसीलिए पेट के बल भी नहीं सोना है। तो ध्यान दें, प्रेगनेंसी के पहली तिमाही में आप जैसा मन चाहे दाई बाई करवट पर पीठ के बल और पेट के बल आराम से सो सकती है, मगर दूसरी और तीसरी तिमाही में ज़्यादातर बाई करवट पर आपको सोना है, पेट के बल पीठ के बल आपको नहीं सोना है। यह तो हो गया गर्भावस्था में सोने का सही तरीका। सही पोजीशन में सोने के साथ साथ सोकर उठते समय भी आपको आराम से उठना है, झटके से ना उठे। पहले एक करवट हो जाए और फिर हाथ को टिकाकर आराम से आपको उठना है। इस बात को भी आपने अवश्य ध्यान देना है। तो यह थी सारी बातें गर्भावस्था में सोने के तरीके, पोजीशन को लेकर और उसके फायदों के बारे में। इसके साथ साथ आप गर्भावस्था में और एक फायदा उठा सकती है और वह है आपके गर्भस्थ शिशु को बना सकती है आपके इच्छानुसार सुंदर, सुदृढ़, तेजस्वी और सद्गुणों से परिपूर्ण।
यह कैसे पॉसिबल है? यह पॉसिबल है गर्भ संस्कार से। इसके लिए आप मुझसे भी जुड़ सकती है। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहां पे जाके डाउनलोड करें संजीवन गर्भ संस्कार ऐप और घर बैठे ही बनिए extraordinary mom of extraordinary baby. तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय करें प्रेगनेंसी का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। धन्यवाद।